जी स्टूडेंट, अब हम एग्जांपल नंबर टू देखते हैं, ठीक है। Question number three, part number three है from question number two, six x equals to forty eight. अब स्टूडेंट आपने क्या करना है कि आपने क्योंकि एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है ना, ठीक है, अननोन फाइंड वैल्यू फाइंड करनी है, तो आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो ये सिक्स आपके पास क्या कोफिशिएंट है। अभी मैंने आपको बताया ना कि जो भी नंबर वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई कर रहा होता है वो हमारे पास क्या हो जाता है, कोफिशिएंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पास हमारे पास वेरिएबल क्या है, एक्स है ना, इस एक्स के साथ सिक्स क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, तो सिक्स क्या है, कोफिशिएंट है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है कि मुझे इसके साथ से सिक्स को हटाना है, ठीक है, ताकि मैं जो वेरिएबल है उसको सेपरेट कर सकूँ। तो इसके लिए स्टूडेंट मैं क्या करूँगी कि मैं सिक्स को क्या करूँगी, बोथ साइड पे डिवाइड करूँगी। तो अपने माइंड में बेटा ये बात रखनी है आपने कि जब आप कोफिशिएंट को सेपरेट करते हैं तो कोफिशिएंट को सेपरेट करने के लिए हमेशा आप क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो इस वजह से सिक्स को क्या कर दिया, बोथ साइड पे क्या कर दिया, डिवाइड कर दी है। जब सिक्स को बोथ साइड पे हमने डिवाइड किया तो ये सिक्स इस सिक्स के से क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे जस्ट क्या रह गया, एक्स रह गया, ठीक है। एंड सिक्स एट टाइम्स क्या होता है, फोर्टी एट होता है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एट आ गया। अब क्योंकि हमें पता है कि हमें अपनी स्टेटमेंट को ट्रू बनाना है तो मैं इसके लिए क्या करूँगी, वेरिफिकेशन करूँगी, यानी जो मेरे पास एक्स की वैल्यू आई है मैं इसको क्वेश्चन में एज it put कर दूंगी। यहाँ पे एक्स की जगह पे मैं क्या पुट कर दूंगी, एट, और फिर मैं चेक करूँगी कि क्या मेरे पास यहाँ पे पुट करने से, इसको सॉल्व करने से मेरा आंसर राइट हैंड साइड के इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा, ठीक है। अगर right hand side left hand side के इक्वल होती है तो that's mean statement क्या ट्रू है, यानी जो हमने एक्स की वैल्यू फाइंड किया वो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने वेरिफिकेशन किया, six x equal to forty eight, मैंने क्वेश्चन एज लिख दिया, हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आई थी, एट आई थी, मैंने यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट कर दी इसकी जगह पे, ठीक है। तो सिक्स एट टाइम्स क्या होता है, फोर्टी एट होता है, forty eight equal to forty eight, यानी left hand side right hand side की इक्वल आई है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू हो गया, that's mean कि हमारा आंसर क्या है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं question students, two over three m is equal to fourteen over three, ठीक है। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास, अब मैंने आपको बताया था ना कि एक्स के अलावा भी आपके पास कोई भी वेरिएबल हो सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें आपके पास एम है, तो आपने भी क्या करना है, आपने यहाँ पे एम की वैल्यू फाइंड करनी है। अब इसके लिए स्टूडेंट्स आप क्या करेंगे कि आपने क्योंकि एम को सेपरेट करना है तो आप क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, आपने इस डिनोमिनेटर को ख़त्म करना है, ठीक है। डिनोमिनेटर क्या है, दोनों तरफ इधर भी थ्री है और इधर भी थ्री है, तो इसका आसान सा तरीका क्या है कि आप दोनों तरफ क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें थ्री को बोथ साइड पर, ठीक है। आप थ्री को, जब आप थ्री को बोथ साइड पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री थ्री से क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है, ठीक है। जब थ्री थ्री से कैंसिल हो गया तो यहाँ पे जस्ट क्या रह जाएगा, टू एम इक्वल के नीचे equal and fourteen as is आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये थ्री थ्री से क्या हो गया, कैंसिल हो गया, खत्म हो गए। अब स्टूडेंट्स हमें क्या करना है कि मेरे पास अगेन वही कंडीशन बन गई जो कि पिछले क्वेश्चन में थी कि कॉफिशिएंट आ गया वेरिएबल के साथ। अब मुझे इस कॉफिशिएंट को सेपरेट करना है, तो मैंने अभी आपको बताया कि कॉफिशिएंट को सेपरेट करने के लिए हम हमेशा क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है। यानी उस कॉफिशिएंट को उसी से हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। यानी टू को हटाना है तो मैं टू से यहाँ पे डिवाइड करूँगी ताकि टू टू से यहाँ से कैंसिल हो जाए और मेरे पास जस्ट एम रह जाए, ठीक है। अब यहाँ पे आपने इसको फोर से या फोर्टीन से डिवाइड नहीं करना, क्योंकि यहाँ से आपने टू को हटाना है ना, तो आप यहाँ पे टू से ही डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो आप डिवाइड करेंगे two on both sides, two two से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, एम एज इज आ जाएगा, ठीक है, इक्वल्स टू इक्वल के नीचे इक्वल आ जाएगा, एंड टू सेवन टाइम फोर्टीन होता है तो एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, सेवन आ जाएगी, ठीक है। यानी हमने एम की वैल्यू फाइंड कर लिया सेवन। अब हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे हमारी स्टेटमेंट ट्रू है या नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए मैंने क्या किया, मैंने क्वेश्चन लिख लिया as is two over three m equals to fourteen by three. M की वैल्यू हमारे पास क्या आई थी सेवन, मैंने एम की जगह पे क्या कर दिया, सेवन को पुट कर दिया, ठीक है। अब देखिए टू सेवन टाइम्स क्या होता है fourteen, fourteen over three equals to fourteen over three. अब देख रहे हैं left hand side right hand side क्या है, इक्वल है, तो हमारी स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। डैट्स मीन जो हमारा आंसर आता है एम इक्वल्स टू सेवन, ठीक है, वो क्या है, बिल्कुल ठीक है।
जी स्टूडेंट, अब नेक्स्ट हमारे पास एग्जांपल है पार्ट नंबर सेवन है from question number two, one over two divided by m equals to fifteen, ठीक है। तो स्टूडेंट अब यहाँ पे क्या है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि डिवाइडेड बाय एम आ रहा है क्या, तो इसको हम कैसे सेपरेट करेंगे, हम यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसको, इसके लिए भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सिंपल मेथड है। कैसे करेंगे आप लोग कि आपने क्या करना है कि आपने सबसे पहले आपने डिवाइड के साइन को चेंज कर देना है, ठीक है। किसके साइन में बदल देना, मल्टीप्लाई के साइन में बदल देना है।
तो जब आप डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई के साइन में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, ये जो m है जब हम इसको मल्टीप्लाई के साइन में बदलेंगे, एक्चुअली एक्चुअली इस प्रोसेस को हम कहते हैं रेसिप्रोकल लेना, ठीक है। तो ये अब हम यहाँ पे रेसिप्रोकल ले रहे हैं। तो जब हमने रेसिप्रोकल लिया, डिवाइड के साइन को हमने मल्टीप्लाई में चेंज किया, तो ये जो m है ये क्या हो जाएगा, इन्वर्ट हो जाएगा। अब आपको पता है कि इस m के नीचे जो है जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, वन है। जब कुछ भी नहीं होता तो उसका डिनोमिनेटर क्या होता है, वन होता है। तो जब ये इन्वर्ट हो जाएगा तो वन ऊपर चला जाएगा और m नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, वन ओवर एम, ठीक है। अब वन वन ज़ा वन, ठीक है, एंड टू एम क्या हो जाएगा, टू एम से मल्टीप्लाई होकर टू एम बन जाएगा। इक्वल्स के नीचे इक्वल है, फिफ्टीन के नीचे फिफ्टीन। अब स्टूडेंट क्या करना है आपने, कि आपको मैंने अभी ये बताया कि जिसके नीचे हमारे पास कोई भी डिनोमिनेटर नहीं होता उसके नीचे क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो इसके नीचे क्या है, वन है। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि अब हमें क्या करना है, हमें एम की तो वैल्यू फाइंड करनी है ना, तो हम क्या करेंगे कि हम कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यानी आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएंगे, वन वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू एम मल्टीप्लाई हो जाएगा फिफ्टीन से, ठीक है। तो वन टाइम वन क्या होता है, वन ही होता है, ठीक है। और टू एम को जब हम फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जब कॉफिशेंट कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी टू फिफ्टीन से मल्टीप्लाई होगा तो क्या आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, थर्टी एम। तो अब स्टूडेंट्स हमें क्या फाइंड करना है, हमें एम की वैल्यू फाइंड करनी है, तो मुझे एम के साथ से इस थर्टी को क्या करना है, हटाना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी, क्योंकि थर्टी यहाँ पे क्या कॉफिशेंट, तो कॉफिशेंट को हम कैसे सेपरेट करते हैं, डिवाइड करके, वेरी गुड, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे, थर्टी को बोथ साइड पे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। जब हमने थर्टी को बोथ साइड पे डिवाइड कर दिया, ठीक है, तो यहाँ से कैंसिल हो गया और इधर आके क्या बन गया, वन ओवर थर्टी। तो एम की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, वन ओवर थर्टी। अब यहाँ पे तो हमने एम की वैल्यू फाइंड कर ली है, ठीक है, जो हमें अननोन एक दिया गया था वेरिएबल, ठीक है, हमने उसके वैल्यू के तो क्या कर लिया, फाइंड कर लिया। बट हमें क्या प्रूफ करना है अभी कि हमारी जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है, यानी जो हमने वैल्यू फाइंड की है वो क्वेश्चन में अगर हम पुट करते हैं तो उससे हमारी स्टेटमेंट ट्रू आ रही है, left hand side right hand से इक्वल आ रही है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, वेरीफाई करेंगे।
One over two divided by m equals to fifteen. अच्छा, आपने यहाँ पे क्वेश्चन को चेंज नहीं करना, क्वेश्चन जिस सूरत में लिखा होता है आपने सेम टू सेम वैसे लिखना है। जस्ट आपने क्या करना है कि जो वैल्यू आपने फाइंड किया आपने उस वैल्यू को वहाँ पे पुट कर देना है। इसके अलावा आपने यहाँ पे वेरिफिकेशन में कोई भी चेंजेस नहीं करनी, ठीक है। एम की वैल्यू क्या आ गई थी वन ओवर थर्टी, आपने एम की जगह पे क्या कर दिया वन ओवर थर्टी को पुट कर दिया। अब मैंने आपको बताया था कि आप यहाँ पे क्या करेंगे, डिवाइड को चेंज करते हैं मल्टीप्लाई के साइन में, ठीक है, यानी रेसिप्रोकल ले लेते हैं। तो रेसिप्रोकल जब आप लेंगे तो थर्टी ऊपर चला जाएगा, वन नीचे चला जाएगा और वन आप लिखें या ना लिखें, ठीक है। तो two one time two and two one time two, ठीक है। तो यहाँ पे जो वन था ये जीरो के साथ मिलके क्या बन गया ten and two five times ten हो गया, ठीक है। तो क्या आ जाएगा फिफ्टीन आ जाएगा, fifteen equals to fifteen, left hand side right hand side के इक्वल है, तो क्या आपके पास आ गया ये स्टेटमेंट क्या प्रूफ हो गई है कि ट्रू है।
जिसमें पार्ट नंबर नाइन देखते हैं, पार्ट नंबर नाइन के x minus zero point three equals to zero point four, ठीक है। अभी डेसिमल के फॉर्म में अगर क्वेश्चन आ गया तो आपको इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक है। तो ये पॉइंट वाले क्वेश्चंस को आप एडिशन सब्ट्रैक्शन आप लोग छोटी क्लास में सीख कर आए हुए हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, मुझे पता है कि यहाँ पे है एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है ना, तो एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो मुझे यहाँ से जीरो पॉइंट थ्री को हटाना है। तो आपको पता है हम कैसे हटाते हैं कि अगर नेगेटिव में है तो अब हम यहाँ पे क्या कर देंगे, हम ऐड कर देंगे यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री कर देंगे, ठीक है, ताकि हम जीरो पॉइंट थ्री को ऐड करेंगे ताकि ये माइनस जीरो पॉइंट थ्री और प्लस जीरो पॉइंट थ्री के साथ मिलकर क्या हो जाए, कैंसिल आउट हो जाए, यहाँ पे जस्ट हमारे पास सिंगल एक्स रह जाए, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया जीरो पॉइंट थ्री को बोथ साइड पे, ठीक है। अच्छा, जब काम यहाँ पे आप अपनी आसानी के लिए करते हैं वो फिर आपने दोनों साइड पे करना होता है, लेफ्ट हैंड साइड पे भी और राइट हैंड साइड पे भी। अब ऐसा नहीं है कि मैं जीरो पॉइंट थ्री को सिर्फ यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे जो है वो करूँगी प्लस और राइट हैंड साइड पे ना करूँ, तो इस तरह करने से आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। जो काम भी आप अपने आसानी के लिए क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करने के लिए आप खुद से करें वो फिर आप दोनों साइड्स पे करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे भी करेंगे और राइट हैंड साइड पे भी करेंगे। माइनस जीरो पॉइंट थ्री में प्लस जीरो पॉइंट थ्री को आपने ऐड किया, ठीक है। तो जब आपने ऐड किया तो ये दोनों आपस में क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। दोनों साइड पे क्योंकि हमने ऐड किया तो यहाँ से तो कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ पे जस्ट क्या रह गया एक्स। जीरो पॉइंट फोर में जब आपने जीरो पॉइंट थ्री को ऐड किया तो जीरो में जीरो ऐड करके जीरो आएगा, पॉइंट के नीचे पॉइंट आ जाता है। फोर में थ्री को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा सेवन, तो आपका आंसर क्या आ गया x equals to zero point seven. अब हम क्या करेंगे कि हम चेक करेंगे हमारी स्टेटमेंट ट्रू है या नहीं, यानी जीरो पॉइंट सेवन को अगर हम यहाँ पे पुट करते हैं तो हमारा आंसर जीरो पॉइंट फोर ही आता है या नहीं, सिंप्लीफाई करने के बाद, ठीक है। तो हम वेरिफिकेशन करते हैं। वेरिफिकेशन में हमने क्या किया, x minus zero point three equals to zero point four, ठीक है। एक्स की वैल्यू हमने फाइंड की थी जीरो पॉइंट सेवन। अब जस्ट मैंने क्या किया सिंपली कि मैंने इस जीरो पॉइंट सेवन को पुट कर दिया इस एक्स की जगह पे, ठीक है। Zero point seven minus zero point three equals to zero point four, zero point seven से जीरो पॉइंट थ्री को माइनस करेंगे, जीरो माइनस जीरो जीरो ही आएगा, ठीक है, पॉइंट के साथ पॉइंट ही आएगा। सेवन से थ्री माइनस करेंगे तो फोर ही आ जाएगा, ठीक है। तो जीरो, जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट थ्री माइनस करने से आपके पास जीरो पॉइंट फोर आता है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं left hand side right hand side के इक्वल है, सो our statement is true. तो हमने जो इसकी वैल्यू फाइंड किया जीरो पॉइंट सेवन वो बिल्कुल ठीक है। जी स्टूडेंट्स, I hope कि आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा, ठीक है। आपने एक्सरसाइज 8.1 क्वेश्चन नंबर 2 के जितने पार्ट्स हैं आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। पीडीएफ फाइल शेयर कर दूंगी तो आपने वहाँ से भी देख के अच्छे से क्वेश्चन को समझ लेना और जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे आपको उतनी अच्छे से इनकी समझ आ जाएगी, ठीक है। क्योंकि जो हम नेक्स्ट एक्सरसाइज करेंगे 8.2, अगर आपको इसकी समझ आ जाती है तो आपको 8.2 भी अच्छे से समझ आ जाएगी। तो इसलिए आपने इसकी रफ कॉपी पे अच्छे से प्रैक्टिस करनी है।
मेंटल मैथ टेस्ट जी स्टूडेंट, अब आपको एक क्वेश्चन दे रही हूँ, इसका आंसर आपने ग्रुप में आ, मुझे सॉल्व करके शेयर करना है और जो बच्चा या बच्ची इस क्वेश्चन को सॉल्व करके ग्रुप में इसका आंसर मुझे बताएगा, ठीक है, तो वो स्टूडेंट ऑफ the day होगा।
ओके स्टूडेंट्स, अब दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।